Welcome students, हम लोग Practical एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं O level की, और Practical एग्जामिनेशन में मैक्सिमम चीजें देखी गई हैं कि जिन बच्चों को कंप्यूटर का Practical का एक्सपीरियंस नहीं है वो अक्सर एक गड़बड़ी कर बैठते हैं। आज जो मैं आपको Practical पढ़ाऊँगा या बताऊँगा वो है M2 का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, और M2 का मतलब हो गया आज आप लोग सीखेंगे वेब डिजाइनिंग के कोर्सेज, यानी वेब डिजाइनिंग वाले पेपर को। इस पेपर में जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है वो आता है HTML में फॉर्म बनाने को, फॉर्म क्रिएशन को। लेकिन पहले फॉर्म बनाना आसान इसलिए होता था क्योंकि पहले आप लोगों के जो प्रैक्टिकल्स होते थे वो सारे के सारे प्रैक्टिकल्स आप लोगों के थ्योरेटिकल होते थे, कहने का मतलब है कि वो ऑफलाइन होते थे। अब Practical सारे ऑनलाइन हो गए हैं, तो आपको ऑनलाइन कैसे एग्जाम्स देके ये फॉर्म बनाने हैं उसी पर हम लोग डिस्कस करेंगे। M2 के आप लोगों को 80 नंबर के Practical और 20 नंबर का viva होगा। इसे 80 नंबर में आपको 3 क्वेश्चंस मिलेंगे। आप लोगों को मैं सजेस्ट करता हूं कि आप लोग प्ले स्टोर में इंस्टीट्यूट एप्लीकेशन जरूर खोल लीजिए, और मैं आपको बता देता हूं कहां पर मिलेंगे ये सारी चीजें ताकि आप लोगों को रिवीजन करने में आसानी हो। ICE ACADEMY की साइट खोलिए और इस साइट के अंतर्गत आप लोग जैसे ही फर्स्ट पेज खोलेंगे आपके सामने इंस्टॉल करने के बाद यहीं पर आप लोग देखेंगे कि एक टाइल दिखेगी होम में O level के नाम से, ठीक। और उस O level वाले कोर्स के अंतर्गत आप लोगों को M2 का कोर्स आपको दिखाई देगा। अब आप लोग देखेंगे तो ये कुछ इस तरीके का कोर्स आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, M2R5। इस M2R5 वाले कोर्स पे चले जाइएगा। यहाँ पर मैंने इस बार जो लाइव सेशन लिए हैं वो सारे आपको देखने को मिलेंगे। HTML का पेपर्स है यहाँ पर, CSS है, फ्रेमवर्क है, जावा है, फोटोशॉप है, टेक्स्ट एडिटर है, सबकी क्लासेस और PDF बहुत ही शॉर्ट और बढ़िया नोट्स के फॉर्म में आपको अवेलेबल है। इनको जरूर कर लीजिए, तभी आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे। इसमें लास्ट ईयर की क्रैश कोर्स की क्लासेस भी मैंने डाल रखी है, किसी बच्चों को और जल्दी क्रैश कोर्स करना है तो वो उस क्लासेस को कंटिन्यू कर सकता है। मेन टॉपिक जो है वो है आपका MCQ practice set. इसमें जितने प्रैक्टिस सेट आप लगा लेंगे उतना ही आपके लिए आसान हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है हमारे पास ओल्ड पेपर्स, और उसी में नीचे देखिएगा आपको मिलेगा प्रैक्टिकल्स का ये अलग से फोल्डर। तो अगर आपको Practical क्वालिफाई करना है तो इस फोल्डर के लगभग सारी वीडियोस और पीडीएफ जरूर देख लीजिए, लगभग सभी क्वेश्चंस इसी में आपके फंस जाएंगे। लास्ट डे मैंने M1 का क्वेश्चन आपको सॉल्व कराए थे और वो M1 वाले फोल्डर्स में जाके सेव भी हो गया है। आप लोग को एक ट्रिक भी मैंने उसमें बताई थी, वो ट्रिक जरूर फॉलो करिएगा जिससे आपको बेनिफिट मिल जाएगा। नहीं तो प्रॉब्लम वही हो जाती है कि देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे हमारी स्क्रीन पर अब जैसे आपको ये तो दिख रहा है, हाँ ये देखिए पहले वार्निंग आती थी, मैंने आपको बताया था ना कि आप लोग अगर टैब चेंज करेंगे तो पहले वार्निंग दिखाता था। लास्ट टाइम वार्निंग बंद कर दी NIELIT ने क्योंकि 10 वार्निंग देता था, लेकिन अब बच्चे इधर उधर क्लिक कर देते थे, इसीलिए वार्निंग्स हटा दी गई हैं। जो आप लोगों का पेपर होगा <coughs> वो M2 और M3 का यहाँ तक कि M4 का भी, यहाँ बाईं तरफ सवाल दिया रहेगा। और एक मजे की बात यह है कि ये सवाल सिलेक्ट भी हो जाएगा। जैसे यहाँ पे दिया है राइट ए पाइथन प्रोग्राम, ये पाइथन का क्वेश्चन है, तो माउस की मदद से आप इसे सिलेक्ट भी कर पाएंगे, यूं ड्रैग कर पाएंगे। और बाकी M1 में आप लोगों का सिलेक्शन प्रोसेस नहीं पॉसिबल था, क्योंकि M1 वाले क्वेश्चन में उन लोगों ने टेबल्स बना के पूरा फॉर्मेट दिखा दिया था। मैं दिखा देता हूँ, M1 में आप लोगों का क्वेश्चन कुछ इस तरीके के फॉर्म में था। एंड ये लॉगिन किया हम लोगों ने। लॉगिन करने के बाद हमारे पास M1 पेपर शुरू हुआ, कुछ ऐसा था। अब इसमें एक प्रॉब्लम ये होती है कि ऊपर पेपर है और ऊपर पेपर और नीचे लिब्रा ऑफिस चल रहा है। तो जब हम लिब्रा को जूम इन कर लेते हैं तो जूम इन करने के बाद लिब्रा तो पूरा बड़ा बड़ा स्क्रीन पे दिखाई देने लगेगा हमारे सामने इस तरीके से, लेकिन क्वेश्चन तो गायब ही हो गया। अब बच्चा बार बार जूम इन जूम आउट करेगा तब तक तो दस मिनट निकल गए और आपके पास पंद्रह ही मिनट है पूरा एक क्वेश्चन करने के लिए। तो मैंने आपको लास्ट क्वेश्चन में एक शॉर्टकट का मेथड बता दिया था जिससे कि आप उस क्वेश्चन को रख लेंगे अपने पास एक फॉर्म में और उससे क्वेश्चन देख देख के आप लोग पूरा अपना बना लेंगे। ऑल टैब शॉर्टकट की भी मैंने आपको बताई थी जिससे आप चेंज शिफ्ट कर पाएंगे। M2 में आपको जरूरत नहीं पड़ेगी बच्चों, क्योंकि M2 में जो क्वेश्चंस आते हैं वो क्वेश्चंस आपके साइड में दिखते रहेंगे। साइड में दिखने का मतलब है, मैं ये भी दिखा देता हूँ कि कुछ पेपर्स में इस तरीके का दिखाई दे रहा होगा, जिसमें आपको ये पेपर्स जो है वो M2 के फॉर्मेट में या M1 के फॉर्मेट में इस तरीके से ऐसा दिखाई देगा साइड। आपको ये क्वेश्चन पढ़ने हैं। क्वेश्चन पढ़ने के साथ साथ बच्चों आपको यहाँ पर टेक्स्ट एडिटर भी दिखाई देगा। मैं दिखा देता हूँ, एक पूरा वीडियो बना हुआ है इसको लेकर, और इस पर आपको एक पूरा का पूरा टेक्स्ट एडिटर भी दिखेगा। उस टेक्स्ट एडिटर में आप लोगों को पूरी कोडिंग करनी होगी। एक सेकेंड, देखिए इस तरीके से यहाँ पर पूरा क्वेश्चन होगा, इधर पे आपके सामने पूरा कंपाइल करने के लिए स्क्रीन होगी पूरी की पूरी। आप इस पे पूरा लिखेंगे, कंपाइल करेंगे, जैसे ये पाइथन में दिख रहा है सेम आपके M2 में भी होगा। और उस पर आपको लिखने के बाद उसका HTML प्रीव्यू भी आएगा साइड में, उस प्रीव्यू को भी देख पाएंगे। और उसके बाद जब आप पूरा हो जाए तो सबमिट कर दीजिएगा कोड। तो यही एक सिंपल सा प्रोसेस है। आप लोगों को ये जो पहले के प्री रिकॉर्डेड वीडियो सैंपल्स हैं आप उसे देखकर बना पाए। ठीक, इसमें कंपाइलेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि HTML कंपाइल नहीं होता। HTML में तो सीधा सीधा आपका प्रीव्यू दिखेगा साइड में। HTML में कंपाइल जैसा कुछ है ही नहीं, HTML में तो प्रीव्यू आएगा सीधा, आप अपना प्रीव्यू देख सकते हैं। ठीक है, अब चलिए मैं आप लोगों को दिखाने जा रहा हूं कि आप लोगों को आज का जो मेन टॉपिक है वो कैसे करेंगे।
मेन टॉपिक में बच्चों हम लोग देखने जा रहे हैं कि एक क्वेश्चन जो कि आप लोगों का है। इस क्वेश्चन में मैंने एचटीएमएल का पूरा क्वेश्चन लिया हुआ है और इस क्वेश्चन में आप लोगों को दिया गया है कि आप लोगों को एक पूरा का पूरा कोड तैयार करना है फॉर्म का। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ये सीएसएस का क्वेश्चन है पूरा। इसमें आप लोगों को दिया गया है कि आपको एक पूरा फॉर्म बनाना है जॉब एप्लीकेशन के लिए। फॉर्म में आप लोग first name, middle name, last name, gender, address, ये सारी चीजें पूरे लिखेंगे, अपनी क्वालिफिकेशन लिखेंगे, एक्सपीरियंस लिखेंगे, ये एक पूरा जॉब एप्लीकेशन पूरा बनाएँगे। तो पहले मैं आपको इसका आउटपुट दिखा देता हूँ कि ये किस तरह का आउटपुट देखना चाह रहे हैं। देखिए ये है जॉब एप्लीकेशन। आपने अपना नाम डाला, अपना मिडिल नेम डाला, लास्ट नेम डाला, जेंडर चूज कर लिया, एड्रेस लिख दिया, फोन नंबर लिख दिया कोई भी जो आपको चाहिए, परसेंटेज लिख दिए कितने हैं आपके। यहाँ साइड में देखिए बार भी दिया गया, आप परसेंटेज कम ज्यादा भी कर सकते हैं। उसके साथ साथ आप लोगों का अदर कोई एक्सपीरियंस है, कितने साल का एक्सपीरियंस है, और बस आपका एक सबमिट बटन दबा दिया और आप लोगों का ये सबमिट हो गया। ठीक, अब इसमें कोई पीएचपी या डेटाबेस नहीं है जिस पर कि आप सबमिट करेंगे तो आपका बस फ्रेश फॉर्म आ जाएगा और कुछ नहीं। तो हम लोग देखते हैं कि इस तरह के फॉर्म्स बनाए कैसे जाते हैं। अब हमें इस क्वेश्चन को करने के लिए हमारे पास एक सबलाइन है और इसी पर हम लोग पूरा डिजाइन करेंगे। ठीक है, अब उसमें भी बहुत आसान है। मैंने पिछली बार जब पेपर कराया था तो उसमें देखा था कि आपके लिए बहुत आसान था क्योंकि उसमें आप लोगों की शॉर्टकट की सबलाइन वाली सारी चलती है। तो आप लोग शुरुआत में इसको सेव कर लीजिए और मैंने यहाँ form dot H T M L के नाम से सेव कर लिया। वहां सेव करना नहीं पड़ेगा क्योंकि आप लोगों का ऑलरेडी सारा ऑनलाइन ही चल रहा है। यहाँ एच टी एम एल लिखिएगा और लीजिए आपके सामने ये सब कुछ लिख लिखा कर आ गया। अब सीधा हम लोग यहाँ से बॉडी से शुरू करते हैं। तो सबसे ऊपर हम लोग भाई, क्योंकि ये आप लोगों का सीएसएस का है तो आप लोगों को ध्यान हो, आप लोगों को हेड में उसी के नीचे जस्ट आप लोगों को यहाँ पर टाइप करना होता है। ये मैं हटा देता हूँ, इसकी जरूरत नहीं है। यहाँ पर हम लोगों को स्टाइल टाइप करनी पड़ती है, तो हम लोग स्टाइल लिख देंगे और स्टाइल के अंदर यहीं पर आपको स्टाइल कोड्स लिखने हैं। ये तो बात की बात, मेन सीधा आते हैं हम लोग सबसे पहले किस चीज के लिए, अपने बॉडी के अंतर्गत का कंटेंट पूरा टाइप करते हैं। तो बॉडी में सबसे पहले हम लोगों ने एक फॉर्म नाम का टैग बना लिया, फॉर्म, और फॉर्म टैग पे हम लोगों ने अपना फॉर्म लिखना शुरू किया। सबसे पहले फॉर्म के अंतर्गत मैंने यहाँ पर एक हेडिंग डाल दी। याद है सभी को H one H two tag का इस्तेमाल करते थे, और देखिए हमारी एक हेडिंग आ गई। हेडिंग में हम लोगों ने यहाँ पर एक सीधा सीधा लेबल लिख दिया, फर्स्ट नेम। ये रहा हमारा लेबल, फर्स्ट नेम। लेबल बंद कर दिया। फर्स्ट नेम की जगह मैं यहाँ लिख देता हूँ एंटर नेम।
ठीक। और अब जो भी नाम बच्चा या कैंडिडेट डालेगा वो सारा का सारा नाम जो है वो आपका जाकर सेव हो जाएगा। उसके लिए आपको एक टेक्स्ट बॉक्स बनाना पड़ेगा, इनपुट टाइप टेक्स्ट। इस टेक्स्ट की कोई आईडी दे दीजिए, फिलहाल तो कोई डेटाबेस की जरूरत नहीं है, तो अगर ये लाइन उड़ा भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, और ये लीजिए हमारा यहाँ से एक सिंपल सा तैयार हो गया। आप कोशिश करिएगा कि जल्दी जल्दी ये कॉपी पेस्ट करते चले। देखिए हमारा ये इतना बन गया। यहाँ से हम लोगों ने नेम लिखा, लेबल लिख ही दिया है नेम, और यहाँ पे इनपुट टाइप टेक्स्ट, यहाँ पर आप अपना टेक्स्ट लिख सकते हैं। ठीक, अब ये जो आपने लिखा है इसी के बाद हम लोग अगला लेबल लिख देते हैं, और वो लेबल लिख देते हैं जेंडर का, क्योंकि हमारे पास टाइम की शॉर्टेज है तो हम लोग छोटा-छोटा करके बनाएंगे। और इस पर आप लोग रेडियो बटन बना दीजिएगा। क्लियर? रेडियो बटन कैसे बनाते हैं वो आप लोगों को पढ़ा ही गया है। आप लोगों को आपको इनपुट टाइप रेडियो लिखना होगा। इनपुट टाइप रेडियो, आईडी अगर आप लिखेंगे, इसमें आईडी लिखना जरूरी है, और इसमें आईडी लिखना इसलिए जरूरी है क्योंकि अगर मैं दूसरे में अगर आईडी दिखाता हूं आपको, ये तो हो गया हमारा पहला वाला <laughs> जेंडर, लेबल में मेल डाल दिया। दूसरा फिर हम लोगों ने किसी तरीके से डाल दिया, यहाँ थोड़ा सा स्पेस दे देता हूं तो आपको क्लियर हो जाएगा। ठीक, ये बच्चों यहाँ पर ये जेंडर जो है इसमें मेल आईडी अगर आप लोग गौर से देखें, इसमें यहाँ पर ये ज्यादा जरूरी नहीं है, मेन ये जरूरी है। तीनों में जेंडर डाल रखा है, यानी कि ये तीनों जेंडर के ही पार्ट है। अगर आप लोग ये आईडी हटा भी देंगे तो उससे प्रोग्रामिंग में अभी फिलहाल कोई फर्क नहीं होने वाला है। वैसे आईडी डालना इसलिए जरूरी होता है, वरना आपको डेटा पहचानेंगे कैसे। अभी हम लोग जब फॉर्म भर के भेजेंगे तो ये फॉर्म का डेटा आकर सेव हो रहा है, ये कैसे पता चलेगा किस फील्ड का है। देखिए ये यहाँ पर आ गया, यहाँ पे देखिए मेल आ गया, फीमेल आ गया और अदर। अब तीनों में से कोई एक ही चूज कर रहा है ना, ये तीनों में से एक ही चूज क्यों कर रहा है? क्योंकि तीनों जो है एक ही फैमिली का ही पार्ट है। कौन सी फैमिली का पार्ट है? जेंडर फैमिली का। तीनों में जेंडर लिखा हुआ है ना। अगर मैं यहाँ जेंडर की जगह यहाँ पर एफ जेंडर लिख देता, तो अब अगर आप लोग इसको रीनेम करते तो देखिए ये क्लिक करने पे ये दोनों तो चेंज हो रहे हैं, क्या ये चेंज हो रहा है? ये एक सेपरेट हो गया ना भाई। होना तो ये चाहिए कि तीनों बटन में से कोई एक चलना चाहिए। ये क्यों नहीं चल रहा? क्योंकि ये दोनों तो जेंडर हो गए, ये एफ जेंडर हो गया, ये अलग हो गया। इसीलिए तीनों को जेंडर में ही डाला गया ताकि तीनों में से कोई एक ही ऑप्शन बटन या रेडियो बटन काम करे। यहाँ तो लेबल दे दिया तो ये तो जेंडर लिख जाएगा। इधर मैं एक कमांड और लिख देता हूँ बी आर, इससे क्या होने वाला है बच्चों? इससे ब्रेक हो जाएगा।
<coughs> और ये रेडियो बटन हो गया, ये भी रेडियो बटन हो गया, ये भी रेडियो बटन हो गया, ठीक। ये अदर डाल दिया हम लोगों ने, इस रिक्वायर्ड की जरूरत नहीं है। यहाँ तक हमारा ये तैयार हो गया। बिल्कुल इसी तरीके से बच्चों आप लोग अपना फोन नंबर और एड्रेस भी इसी में ऐड कर दीजिएगा। ऐसे देखिए हमने यहाँ से एक लेबल और बना लिया, इस लेबल में डाल दिया एड्रेस, और एड्रेस जाकर सेव हो जाएगा टेक्स्ट के फॉर्म में। फोन नंबर, फोन नंबर जाके सेव हो जाएगा टेक्स्ट के फॉर्म में। आईडी की जरूरत नहीं है, आईडी की जरूरत अभी हम लोग हटा देते हैं, जब पूरा डेटाबेस बनता है तब उसकी जरूरत पड़ती है। तो अभी तक का अगर आप लोग फॉर्म चेक करें तो ये फॉर्म आपका ऐसा तैयार है, जेंडर बन गया है, एड्रेस आ गया है और फोन नंबर आ गया है। एड्रेस फोन नंबर के बीच में भी मैं यहाँ ब्रेक दे देता हूँ ताकि ये सारा कैसा हो, एक के नीचे एक के नीचे हो। और ये देखिए ऐसा हो गया, ठीक। ज्यादा टाइम मत दीजिएगा, इतना टाइम नहीं है हमारे पास कि हम लोग उतना पूरा डिटेल में करें, इतना बहुत है हमारे पास। ज्यादा लिखना है तो क्वालिफिकेशन एक और दे दीजिए बस। अब हम लोग यहाँ से सीएसएस के कमांड चालू करते हैं। सीएसएस कमांड बनाने के लिए बच्चों इस पूरे को एक डीआईवी बना लीजिए। डीआईवी कैसे बनाते हैं, डिवीजन किसको कैसे देते हैं, इस पूरे को आप लोग यहाँ लिख दीजिएगा डीआईवी, और डीआईवी के बाद यहाँ पर डाल दीजिए क्लास इक्वल टू कंटेनर, ठीक। अब इसे करने से क्या फायदा मिलेगा, ये पूरा और डीआईवी यहाँ बंद कर दीजिएगा, ये पूरा डीआईवी का पार्ट हो गया। अब मैं इसे रीलोड करूँगा तो ये देखिएगा ये पूरा का पूरा डीआईवी का, इसमें कोई चेंज नहीं हुआ है, लेकिन ये पूरा डीआईवी का एक पार्ट हो गया। ये एक पूरा कंटेनर है। पूरा कंटेनर का मतलब ये पूरा एक डब्बा है। अब मैं डीआईवी में कुछ भी चेंज करूँगा तो इस पूरे डब्बे के अंदर चेंज होने वाला है। बस इतना ही समझ के रखिए। हमें छोटे-छोटे पार्ट्स में भी डीआईवी बना सकते थे। अब हम लोग ऊपर जो स्टाइल डाली है उसी स्टाइल के अंतर्गत अब हम लोग यहाँ पर स्टाइल शीट चालू करते हैं। तो हमने यहाँ स्टाइल डाल दी है और स्टाइल में सबसे पहला काम तो यही होता है स्टाइल में कि आप लोगों को यहाँ पर सिलेक्टर डालना होता है। हमने यहाँ पे सिलेक्टर डाला है बॉडी, और बॉडी के अंदर क्या-क्या चीजें चेंजेस करनी है, ठीक। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिख दिया कि बॉडी जो है उसके अंतर्गत जो फॉन्ट है वो एरियल हो। तो ये जो है बॉडी उसके अंदर फॉन्ट एरियल हो। नंबर सेकंड, बैकग्राउंड का कलर जो है वो क्या होना चाहिए, वो मैंने यहाँ पे डाल दिया है। बैकग्राउंड कलर हमारा ये हेक्साडेसिमल कोड है। अब मैं इसको रन कराऊँगा तो आप लोग देखेंगे इसमें थोड़ा सा बदलाव हो गया। आपने देखा फॉन्ट चेंज हो गया, पीछे हल्का सा बैकग्राउंड कलर भी चेंज हो गया। बैकग्राउंड कलर हम लोग कोई और बड़ा कलर ले लेते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हम लोगों ने ले लिया ग्रे, तो ये ग्रे कलर का हो जाएगा।
देखिए ऐसा। तो ये ये वाला टैग कहाँ पे काम कर रहा है? ये वाला टैग जो है आप लोगों का, ये वाला जो है वो इसके लिए अप्लाई हो रहा है। अब ये तो यहाँ से नीचे तक है तो इन सबका फॉन्ट एरियल हो गया, सबका बैकग्राउंड कलर ग्रे हो गया। क्लियर हो गया? ग्रे खराब लग रहा है, पहला वाला सही था। तो ये तो बात किसके लिए हो गई स्टाइल? बॉडी के लिए। उसके बाद नेक्स्ट, अब हम लोगों ने इसी में दूसरा स्टाइल डाल देते हैं, वो है कंटेनर के लिए। डॉट कंटेनर का मतलब होता है बच्चों जितने भी कंटेनर थे सब, तो अभी तो हमारे उसमें एक ही कंटेनर है, तो हम लोग एक कंटेनर के लिए ऐसे भी लिख सकते हैं। अब कंटेनर के लिए स्टाइल्स क्या क्या डालनी है, हमने डाल दिया कंटेनर में जितने भी हैं सबकी विड्थ बढ़ जाए, सबकी विड्थ बढ़ा दी, सबका बैकग्राउंड चेंज कर दिया और सबकी पैडिंग चेंज कर दी। ये सारी चीजें हम लोगों ने कंटेनर में डाल दी। पैडिंग का मतलब बच्चों होता है आसपास की स्पेस, और इसका बॉर्डर जो है वो रेडियस आठ सेंटीमीटर का या आठ पिक्सल का कर दिया। तो आप देखेंगे कि ये कंटेनर के लिए हमारा अप्लाई कर देगा ये पूरा का पूरा। देखिए ये रहा। अब आपको ये व्हाइट कलर का कंटेनर दिख रहा होगा अलग से, इसके किनारे हल्के से व्हाइट, मैं इसको थोड़ा सा डार्क कर देता हूं तो आपको कंटेनर हाईलाइट हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर आ, ग्रीन येलो कर दिया, और अब अगर आप देखें तो आपको कंटेनर अब साफ साफ दिखने लगा होगा। तो कंटेनर में आपको दिखा, यहाँ राउंड हो गए कॉर्नर्स, कंटेनर में हमने ये किया था, कंटेनर की चौड़ाई 800 पिक्सल की हो गई, बैकग्राउंड ये है, आप लोग बैकग्राउंड इसका कोई और भी कर सकते हो, जैसे बैकग्राउंड मैंने यहाँ कर दिया ग्रे, तो कंटेनर का बैकग्राउंड ग्रे हो गया। पैडिंग का मतलब बच्चों ये होता है ये आसपास की स्पेस कितनी देनी है, और बॉर्डर का तो ये हो ही गया। क्लियर? तो ये कंटेनर पे अप्लाई हो गया। इसी में हम लोग थोड़ा सा और ऐड कर देते हैं एच वन टैग के लिए भी। ये रहा एच वन टैग, और एच वन टैग के लिए हम लोगों ने कर दिया उसका जो कलर है वो यहाँ पर हम लोगों ने कलर्स का कोई हेक्साडेसिमल कोड लिख दिया ये। तो एच वन, एच वन तो है ही नहीं इसमें, एच टू है। एच टू टैग के लिए हम लोगों ने कर दिया। अब अगर आप लोग चेक करेंगे तो देखिए एच टू टैग ऐसा हो गया। इसका कलर मैं प्योर रेड कर देता हूं तो आपको और अच्छे से दिखेगा। ये रहा, बन गया। अब करने को तो बहुत कुछ कर सकते थे हम लोग, लेकिन इसमें कोई क्वेश्चन पेपर में मेंशन नहीं है। उन्होंने कहा है कि बस सीएसएस का इस्तेमाल करिए, तो हमने सीएसएस का भी इस्तेमाल कर लिया जैसा आपको यहाँ दिख रहा है, और प्लस अपना फॉर्म भी बना लिया। इतना ही कर पाएंगे आप 10 से 15 मिनट में। और कोशिश करिएगा कि थोड़ा बहुत और काटना कुटना पड़े तो वो भी कर दें। जैसे मैंने अदर फालतू लिख रखा है तो अदर हटा दीजिए, इसकी जरूरत नहीं है। मेल फीमेल बस इतना ले लिया।
तो सभी को समझ आ गया फॉर्म कैसे बनाया गया? तो ये कोड आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो आपका सीएसएस में या एचटीएमएल के फॉर्म में, एचटीएमएल आ गया तो आप ऊपर वाला कुछ मत लिखिएगा, बस इतना ही लिखिएगा। और सीएसएस आ गया तो ऊपर ये लाइन है और जोड़ दीजिएगा स्टाइल लगाकर, बस। तो ये फायदा होता है आपका इसमें। <clears throat> तो मेरे ख्याल से आपको ये वाला क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। एम टू में बच्चों तीन क्वेश्चन तो कम से कम आने ही है। एक क्वेश्चन आपको एचटीएमएल का रहेगा, एक आप लोगों का सीएसएस का रहेगा और एक जावा का रहेगा। ये 95% चांस है कि ये रहे। नब्बे नाइन्टी फाइव परसेंट का मतलब मैक्सिमम में है ही। रेयर केस में कभी कभार सीएसएस की जगह दो एचटीएमएल मिल जाएँगे, या कभी कभार ऐसा भी होता है कि एचटीएमएल के अंदर दो छोटे छोटे दो मिल जाए, यानी चार हो क्वेश्चन, वन के दो हो ए बी और सीएसएस का एक हो और जावा का हो। फ्रेमवर्क का क्वेश्चन आने के चांसेस कम होते हैं क्योंकि फ्रेमवर्क के लिए आप लोगों को फ्रेमवर्क से फाइल लिंक करनी पड़ती है, तो इसीलिए उसके चांसेस कम है। पिछली बार भी नहीं आए थे। तो जावा का जो क्वेश्चन, जो सबसे कॉमन क्वेश्चन है, वो दो क्वेश्चन तो सबसे ज्यादा इजी हैं और यही सबसे ज्यादा आते भी हैं। पहला क्वेश्चन आता है कैलकुलेटर बनाने का, जिसमें आप लोगों को दिया जाता है कि आप लोग अपने कैलकुलेटर तैयार करिए और ये कैलकुलेटर बनाना कौन सा है, ये कैलकुलेटर आप लोगों को बनाना है एडिशन सब्ट्रैक्शन इनका। दूसरा क्वेश्चन जो आपका सबसे ज्यादा आता है वो आता है फैक्टोरियल निकाल लीजिए या सम ऑफ द नंबर्स निकाल लीजिए। तो मैं एक इजी सा कंसेप्ट बता देता हूँ फैक्टोरियल का कैसे निकालते हैं, तो आपको ये आइडिया हो जाएगा किस तरीके से ये बनाना होता है। तो जावा के लिए आपको जावा कोडिंग अच्छे से आनी चाहिए। जो मेन सार है क्वेश्चन का वो ये है। <coughs> अब देखिए जावा में आपको पहले यूजर से नंबर चाहिए, तो यूजर से नंबर लेने के लिए आपके पास कई तरीके हैं। यूजर इनपुट करता है अपना नंबर, उन्हीं में से एक तरीका है कि आप लोग एक नंबर यूजर से किसी टेक्स्ट बॉक्स या किसी बटन से लॉगिन करा के ले लीजिए। अब यूजर जो भी नंबर डालेगा उस नंबर का फैक्टोरियल कैसे निकाला जाए, पहले मैं आपको एक छोटा सा, पहले इसका थियोरिटिकल कंसेप्ट समझ लीजिए, फिर आप इस कोड को बड़े आराम से समझ लेंगे। ठीक, तो सबसे पहले यूजर ने एक नंबर डाला और वो नंबर जाकर स्टोर कर दिया हम लोगों ने एन यू एम में। मान लो यूजर फोर को इनपुट कराता है, एन यू एम की वैल्यू फोर है। ठीक, अब हमें फोर का फैक्टोरियल निकालना है, तो फोर का फैक्टोरियल क्या होता है, फोर, फिर उसके साथ एक माइनस कर दिया जाए, ठीक है, उसको मल्टीप्लाई कर दिया जाए किसके साथ, थ्री, फिर उसके साथ क्या कर दिया जाए टू, और उसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया जाए वन। यही तो होता है। इसको इससे इस तरह से भी कर सकते हैं कि हमारा नंबर वन से शुरू हो, फिर टू आगे बढ़े, थ्री तक जाए और फोर तक जाए।
तो हम लोगों ने इसके लिए लॉजिक क्या कर रखा है, सबसे पहले एक फैक्टोरियल नाम से हम लोगों ने तैयार कर लिया एक वेरिएबल, उसके अंदर वन स्टोर कर दिया, जैसा कि इस लाइन में आपको दिख रहा है फैक्टोरियल वन। फैक्टोरियल के अंदर एक वैल्यू है फैक्टोरियल वन। अभी के लिए मैं इसको शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूँ फैक्ट वन, ठीक। और नीचे एक मैंने लाइन चला दी है fact equal to fact multiply N U M या आई ले लेते हैं, आई। और यहाँ पर मैंने एक लूप चला दिया है। लूप किसका है? आई का है। आई की वैल्यू वन से शुरू होगी और एन यू एम तक जाएगी। एन यू एम की वैल्यू कितनी है बच्चों? एन यू एम की वैल्यू यूजर ने कितनी दी है? एन यू एम की वैल्यू यूजर ने फोर दी थी ना, ठीक। तो सबसे पहले आप सोचिए फैक्टोरियल की पहली वैल्यू कितनी है? पहली वैल्यू वन है। लूप चला, लूप यहाँ से शुरू होता है और ये कितनी बार रोटेट होगा? One two three four, four time rotate होगा। सबसे पहले आई की वैल्यू कितनी है? आई की वैल्यू वन है। तो आप खुद ही सोचिए कि आई की वैल्यू वन है, फैक्ट की वैल्यू कितनी होगी? फैक्ट की वैल्यू हो जाएगी, आप खुद ही देख गणित कर लीजिए। यहाँ पर पहले वाले फैक्ट की वैल्यू कितनी है? वन। वन को मल्टीप्लाई करो वन के साथ तो कितना हो गया? वन। तो यहाँ वन आ गया ये। अब ऊपर पहुँचा, आई की कौन सी लूप चलेगा? आई का लूप चलेगा टू का, एक लूप तो हो गया ना, अब दूसरा लूप चलेगा। अब दूसरे लूप में फैक्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? फैक्ट की वैल्यू हो जाएगी, पुराना वाला फैक्ट कितना है? पुराना वाला फैक्ट ये है वन, और अब आई की वैल्यू कितनी हो चुकी है? टू। तो अब ये वाला फैक्ट कितना हो गया होगा? टू हो गया होगा। अब आई की वैल्यू कितनी चलेगी तीसरी बार के लिए? तीन के लिए। अब फैक्ट कितना हो जाएगा? पुराना वाला फैक्ट कितना है? पुराना वाला फैक्ट यहाँ से देखिए आ रहा है टू, और अब आई कितना है? थ्री, तो थ्री इंटू टू कितना हो गया? सिक्स हो गया। अब आई का कौन सा वैल्यू चलेगी? फोर, और अब फैक्ट कितना हो जाएगा? पुराना वाला फैक्ट कितना है? सिक्स, और आई कितना है? फोर, तो अब कितना हो गया? बस इसके आगे चलेगा ही नहीं लूप, क्योंकि नम फोर तक ही तो जाना है उसे। तो फैक्ट की वैल्यू आउटपुट में कितनी निकल कर आई? ट्वेंटी फोर। यही तो आंसर होता है, फोर का फैक्टोरियल कितना होता है। इसी को ध्यान पे रख के ये पूरा प्रोग्राम बना दिया गया। स्क्रिप्ट में सबसे पहले ये फंक्शन बनाया गया है कैलकुलेट फैक्टोरियल, क्लियर। इसमें यूजर से एक वैल्यू ले ली गई है और यूजर ने जो भी वैल्यू डाली है वो जाकर स्टोर कर दी गई है एनयूएम में, ठीक है। और एनयूएम की वैल्यू पहले चेक कर ली है, यूजर तो पागल है, यूजर कुछ भी डाल सकता है। मान लो यूजर ने नम की वैल्यू डाल दी होती माइनस टू, क्या मैं माइनस टू का फैक्टोरियल निकालो, तो प्रोग्राम तुरंत चेक करता ना, माइनस टू का मतलब वो तुरंत देखता ओहो कंडीशन लेस देन जीरो, तो स्क्रीन पे क्या प्रिंट कर देता, नेगेटिव नंबर डाला है। तो ये कंडीशन चेक करने के लिए, ठीक। अगर आप ये प्रोग्राम में लाइन हटा भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, हमारा प्रोग्राम पॉजिटिव नंबरों के लिए तो काम करेगा ही करेगा ना सारा।
ठीक है, अब ये वही कंसेप्ट है जो मैंने अभी आपको बताया। फैक्टोरियल की वैल्यू वन, आई की वैल्यू वन से चल रही है कहाँ तक, नम तक। आई की वैल्यू हर बार प्लस प्लस हो रही है, लूप यहाँ से घूम रहा है। Fact multiply equal to I, इसका मतलब मैंने आपको पहले ही पढ़ाया था कि अगर ये चीज लिखकर आ रही है तो इसका मतलब है fact equal to fact into I. तो जब आप इस चीज को इस तरह भी लिख सकते हैं और इस चीज को fact multiply equal to I ऐसे भी लिख सकते हैं, बात एक ही है। ठीक, अब प्रोग्राम रोटेट होता रहेगा और आखिरी में क्या जो बचेगा वही चीज आप लोगों की यहाँ पे प्रिंट होकर आ जाएगी फैक्टोरियल में। तो अब अगर मैं इस नंबर को प्रिंट आउट कराऊं या इसका आउटपुट निकाल के दिखाऊं तो आप लोग देखेंगे कि कुछ इस तरीके का आउटपुट आ रहा है। यहाँ पर हम लोगों ने कोई नंबर डाल दिया और कैलकुलेट किया तो देखिए फैक्टोरियल आ गया। तो ये है हमारा फैक्टोरियल का प्रोग्राम। क्लियर हो गया? तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है और ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से थे एक था। तो इसी तरीके के जितने भी क्वेश्चंस आप लोगों को M2 के कराए गए ये जरूर कर लीजिए। कुछ फेमस क्वेश्चंस जो मैंने आपको बता दिए, जैसे पहला क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया, फॉर्म पढ़ लीजिएगा, फॉर्म क्रिएट करने का। दूसरा मैंने आपको कैलकुलेटर बता दिया, ये जरूर कर लीजिएगा कैलकुलेटर के लिए। तीसरा मैंने आप लोगों को बता दिया फैक्टोरियल, और फैक्टोरियल से भी एक और जुड़ा हुआ मिल जाएगा सम ऑफ सीरीज का भी। ठीक, सम ऑफ सीरीज मतलब वही वन से लेकर one two three four five इस तरीके का। एक फ्रेम सेट का भी क्वेश्चन आता है बच्चों, ये भी बहुत बार आया है हुआ है, तो आप इसको भी एक बार देख लीजिएगा, उसमें पड़ा हुआ है। एचटीएमएल के हाइपरलिंक का क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता ही है, जो आप लोगों ने हाइपरलिंक पढ़ा हुआ है, एंकर कमांड जो आप लोगों ने पढ़ा था वो आएगा ही आएगा। तीन में से एक सवाल किसी ना किसी को टकराएगा ही टकराएगा, तो इन सवालों को जरूर कर लीजिए, ये आपके लिए सबसे दी इंपॉर्टेंट है। क्लियर?